गूगल पर आप बहुत कुछ सर्च करते हो, लेकिन search history से रिलेटेड ऐसी सेटिंग्स, ऐसी टिप्स और ट्रिक्स आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी जो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। और अगर आप google search history की ये सीक्रेट सेटिंग जान लेते हो देन उसके बाद आप अपने गूगल को और ज़्यादा स्मार्टली यूज़ कर सकते हो, आप क्रोम के और ज़्यादा फीचर्स के बारे में जान सकते हो और उसका यूज़ भी कर सकते हो। देन जानने के लिए प्लीज़ वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। Hey guys, welcome back to my channel be smart with Srk. अगर आप गूगल यूज़ करते हो देन गूगल में आप बहुत कुछ सर्च करते हो और साथ ही साथ गूगल में आपकी search history भी मेंटेन होती रहती है। अगर आप गूगल में सर्च करी गई हिस्ट्री को डिलीट करना चाहते हो देन कैसे कर सकते हो। अगर आप गूगल में सर्च करी गई हिस्ट्री को चेक करना चाहते हो देन कैसे कर सकते हो। ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। Hey guys, welcome back to my channel be smart with Srk. आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि किस तरह से आप गूगल में search history चेक कर सकते हो और उसे डिलीट भी कर सकते हो। चलना है आपको अपनी गूगल ऐप पे। अभी आप गूगल पे जाते हो, कुछ भी सर्च करते हो, मान लीजिए मैंने यहाँ पे सर्च किया यूट्यूब। जैसे ही आप यूट्यूब सर्च करते हो उसके बाद यहाँ पे आपको थ्री लाइंस मिलती हैं। थ्री लाइंस पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करते हो उसके बाद यहाँ पे आपके सामने कुछ ऑप्शंस आते हैं। यहाँ पे सेकंड ऑप्शन आपको मिलता है रिसर्च एक्टिविटी के ऑप्शन पे आपको जाना है। जैसे ही आप यहाँ पे जाते हो, ये देखिए यहाँ पे आपको यहाँ पे आपकी सर्च करी गई हिस्ट्री दिखती है। टू डे टू डे में आपने जो जो चीज़ें सर्च करी वो यहाँ पे शो हो रही हैं। इसके अलावा यहाँ पे दिख रहा है कि टू डे में जो आपने सर्च करी हिस्ट्री वो यहाँ पे शो हो रही है। इसके अलावा नीचे इसी तरह यहाँ पे दिख रहा है कि आपने कौन सी डेट में कौन सी हिस्ट्री है। यहाँ पे आपको दिख रहा है कि आपने किस डेट में क्या क्या सर्च करा और जो जो सर्च करा वो विद टाइम विद डेट यहाँ पे सेव होता है। मान लीजिए आपको डिलीट करना है, देन यहाँ पे आपको थ्री डॉट्स दिख रहे हैं, इस पर क्लिक करना है और डिलीट का ऑप्शन आपको मिल जाता है। आपको डिलीट पे ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ये डिलीट हो जाएगी। तो इस तरह से तो आप वन बाई वन करके search history को डिलीट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको सारी डिलीट करनी है देन यहाँ पे देखिए, अगर आपको टू डे की हिस्ट्री डिलीट करनी है देन टू डे की हिस्ट्री जहाँ पे लिखी है वहीं पे आपको डिलीट का बॉक्स मिल रहा है। जैसे ही आप इस डिलीट के बॉक्स पे क्लिक करते हो उसके बाद टू डे में जितनी मतलब हिस्ट्री होगी वो सारी डिलीट हो जाएगी। तो इस तरह आप डेट वाइज भी हिस्ट्री डिलीट कर सकते हो। यहाँ पे आपको फिर से यहाँ पे थ्री लाइन्स पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है डिलीट एक्टिविटी बाय। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जब आप इस ऑप्शन पे क्लिक करते हो उसके बाद यहाँ पे आपके सामने देखिए कुछ इस तरह से पेज हो गया है। यहाँ पे आपको लास्ट आवर की हिस्ट्री डिलीट करनी है, देन आप लास्ट आवर की कर सकते हो, लास्ट डे की कर सकते हो, हमेशा की कर सकते हो और कस्टम रेंज भी सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे अगर आपको लास्ट आवर की करनी है देन आप लास्ट आवर पे जाकर क्लिक करोगे देन आपकी लास्ट आवर की हिस्ट्री डिलीट हो जाएगी। इस तरह से आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग टाइम सेलेक्ट कर सकते हो कि आपको कितने टाइम की कितने ड्यूरेशन की हिस्ट्री डिलीट करनी है। यहाँ पे अगर आपको ऑलवेज की हिस्ट्री डिलीट करनी है देन आप हमेशा की हिस्ट्री यहाँ से डिलीट कर सकते हो, उस पर चेक कर सकते हो। उसके बाद आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे जा सकते हो। देन यहाँ पे आपको डिलीट का ऑप्शन मिलता है, यहाँ से आप डिलीट कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पे आपकी डिलीट हो गई है search history. इसके अलावा यहाँ पे आपको लास्ट ऑप्शन मिलता है कस्टम रेंज का। कस्टम रेंज के ऑप्शन पे आप जा सकते हो। यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग डेट डाल सकते हो, आफ्टर बिफोर में कि कौन सी डेट से कौन सी डेट तक आपको search history delete करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन करना है और यहाँ पे आपकी हिस्ट्री डिलीट हो जाएगी। तो इस तरह से आप यहाँ पे अपनी search history delete कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है सेटअप ऑटो मैटिक डिलेक्शन का। यहाँ पे आपको जैसे ही क्लिक करते हो यहाँ पे आपके सामने कुछ ऑप्शंस आते हैं। यहाँ पे अगर आप सेलेक्ट करते हो तो आपकी हिस्ट्री अपने आप ही डिलीट हो जाएगी। अगर फर्स्ट ऑप्शन आप सेलेक्ट करते हो देन यहाँ पे आप जब हिस्ट्री को डिलीट करोगे तभी डिलीट होगी, उसके बिना डिलीट नहीं होगी। सेकंड ऑप्शन में आफ्टर एटीन मंथ्स आपकी search history अपने आप डिलीट हो जाएगी। लास्ट वाले ऑप्शन में आफ्टर थ्री मंथ्स आपकी हिस्ट्री अपने आप डिलीट हो जाएगी। देन यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग ऑप्शन चुन सकते हो कि आपको अपने आप हिस्ट्री डिलीट करनी है कुछ कुछ टाइम बाद, या जब आप हिस्ट्री डिलीट करोगे तभी डिलीट हो, अदरवाइज़ आपकी हिस्ट्री डिलीट ना हो। देन यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग सुटेबल ऑप्शन को चूज़ कर सकते हो। आई होप वीडियो आपके लिए यूज़फुल रही होगी। वीडियो को लाइक करिएगा, share करिएगा और इसी तरह की यूज़फुल इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को subscribe करिएगा। Thanks for watching.